नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं। मैं हूं राजमोहन तिवारी। कुढ़नी विधानसभा उपचुनाव के परिणामों पर लगातार हम आप तक अपडेट पहुंचा रहे हैं और आपको बताएं कि इस बार कुढ़नी की लड़ाई 2020 की तरह ही कांटे की दिखाई दे रही है। उस समय BJP और आरजेडी के बीच थी, इस बार BJP और जेडीयू के बीच यह लड़ाई किस मुकाम तक पहुंचेगी, कौन जीतेगा कौन हारेगा, अभी तक कुछ भी कह पाना मुश्किल है, क्योंकि उतार चढ़ाव का दौर जारी है। कभी BJP आगे हो रही है, कभी जेडीयू आगे हो रही है, लेकिन इन सब के बीच एक चीज साफ नजर आ रही है कि एआईएमआईएम और वीआईपी ने दोनों ही पार्टियों को खूब नुकसान पहुंचाया है। मीम ने जहां महागठबंधन को, तो विकासशील इंसान पार्टी के उम्मीदवार नीलाभ कुमार के वजह से अभी भी BJP कुढ़नी की सीट पर 13 राउंड की गिनती के बाद पीछे चल रही है। और वोटों के आंकड़े की बात करें तो 13 राउंड की गिनती समाप्त हो गई है। जेडीयू के मनोज कुशवाहा छियालीस हजार दो सौ उन्नीस वोट लेकर आगे चल रहे हैं, जबकि BJP के केदार प्रसाद गुप्ता को चौवालीस हजार आठ सौ नौ वोट मिले हैं और वो 1410 वोटों से पिछड़े हुए हैं, दूसरे नंबर पर हैं। Mukesh सहनी की पार्टी के उम्मीदवार नीलाभ कुमार शुरुआत में ज़्यादा वोट हासिल नहीं किए थे, लेकिन अब तक उनको बयालीस सौ अस्सी वोट हासिल हो चुका है और वो तीसरे नंबर पर हैं। यानी सीधे-सीधे ये सारे वोट BJP को नुकसान पहुंचा रहे हैं। एआईएमआईएम के उम्मीदवार गुलाम मुर्तजा अंसारी को इक्कीस सौ बेरासी वोट मिले हैं, यानी कि वीआईपी की तुलना में ये आधे वोट हासिल किए हैं और इन्होंने महागठबंधन को थोड़ा बहुत नुकसान पहुंचाया है। अगर बात करें नोटा की तो पच्चीस सौ चौरानवे लोगों ने नोटा दबाया है। शेखर सहनी को अब तक चौबीस सौ इक्यावन वोट मिले हैं, जबकि संजय कुमार सहनी निर्दलीय जो है उनको इक्कीस सौ चौंतीस वोट हासिल हुए हैं। जैसा कि मैंने पहले भी कहा था कि अब इस सीट पर जो लड़ाई है और हार जीत का जो फैक्टर है, अब एआईएमआईएम और वीआईपी तय करेंगे कि कौन जीतेगा कौन हारेगा। जिसके वोटों में ज़्यादा सेंधमारी होगी उसके हार की संभावना बढ़ेगी, जैसा कि BJP के साथ नजर आ रहा है। गोपालगंज की तरह एआईएमआईएम को इस बार कुढ़नी में वोट ज़्यादा मिलते नजर नहीं आया, इस वजह से महागठबंधन के उम्मीदवार ज़्यादा पिछड़े नहीं है। हालांकि शुरुआत में पिछड़े थे, फिर आगे निकले, फिर पिछड़े और उसके बाद लगातार जो है वो नौवे राउंड से ये बढ़त बनाए हुए हैं। तेरह राउंड की गिनती के बाद 1410 वोटों से आगे हैं, लेकिन अभी और 10 राउंड की गिनती बाकी है। तो हार जीत को जानने के लिए हमें और थोड़ा इंतजार करने की ज़रूरत है। तमाम अपडेट हम आप तक पहुंचा रहे हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।